हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग सी recipe खिचड़ी की। आपने तरह तरह की खिचड़ी बनाई होंगी और खाई होंगी, लेकिन आज हम आपको चने की दाल की खिचड़ी बनाना दिखाएंगे जिसका नाम है kubuli khichdi। ये नानियों और दादियों के टाइम की बहुत ही अच्छी और tasty recipe है और इस recipe के सारे ही tips हम आपको देंगे वीडियो के लास्ट में। तो आज हम बनाएंगे टेस्टी सी खिचड़ी, kubuli khichdi। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम ले लेंगे चने की दाल। इसको साफ़ कर लेंगे, बीन लेंगे, जिससे कोई कंकड़ पत्थर हो तो इसमें से निकाल दें और इसको हम वॉश करके भिगो देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। और अब हम लेंगे एक कुकर। इसे हम कुकर में ही बनाएंगे जिससे कि जल्दी से बनके तैयार हो जाए। आप भगोने वगैरह में बना सकते हैं। ऑयल डालकर इसमें हम डाल देंगे स्लाइस की हुई अनियन और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और अब हम एक इसमें मसाला तैयार कर लेंगे। ये दाल भीग चुकी है और गल चुकी है, देख सकते हैं आप। तो इसको एक साइड अभी रख देंगे, पानी इसका निकाल के अलग रख देंगे। और अब हम लेंगे जिंजर गार्लिक का ये पेस्ट। इसमें हम ज़ीरा डालेंगे और भिगो के रख देंगे ज़ीरे को इसके अंदर। और अब प्याज भी इधर गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। इसमें डालेंगे हम सूखी हुई लाल मिर्चें, छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। और अब ये लहसुन अदरक का जो पेस्ट था, ज़ीरा जिसमें डाल के रखा था, उसको इसमें डाल देंगे और कुछ सेकंड चलाएंगे। और इसके बाद में इसमें हम डाल देंगे साबुत हरी मिर्चें। हरी मिर्चों की इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। और अब दाल को डाल देंगे। दाल को वापस से 1 से 2 बार धो लिया था और पानी निकाल के रखा था। और अब इस दाल को हमें इसके अंदर अच्छे से भूनना है जब तक कि इसका ऑयल छुट के अलग ना हो जाए।
तो बीच बीच में हम इसको स्टिर करेंगे। कुछ ही सेकंड में ये भुन जाती है, मुश्किल से आधा मिनट लगेगा। और इसमें ऑयल छूट आया है जैसे आपको भी दिख रहा होगा। और अब इसमें हम वाटर ऐड करेंगे। पानी थोड़ा सा अगला डालेंगे, दाल गल जाए उसके बाद भी बच जाए, क्योंकि अभी इसमें हमें चावल भी बाद में डालना है। और डाल देंगे यहाँ पर हम सॉल्ट। चावल और दाल सबके अकॉर्डिंग ही एक साथ ही डाल देंगे। और इसको अब हम कवर करेंगे और 3 से 4 विसिल लेंगे। इतनी देर में दाल अच्छे से गल जाएगी। और खोल के देखेंगे, अब दाल तो गल चुकी है, तैयार है। कम से कम 90% हमें गला लेना है, बाकी 10% चावल के साथ गल जाएगी। और अब इसमें हम चावलों को धोकर डाल देंगे और पानी डालेंगे। पानी हमें पानी हमें 1.5 उंगुल के हिसाब से डालना है। चावलों के ऊपर 1.5 उंगुल पानी रहे तो चावल हमेशा ही एकदम परफेक्ट बन के तैयार होते हैं। तो बस पानी इतना ही रखेंगे। ये चावल 1 से 2 विसिल में अच्छे से तैयार हो जाएंगे। तो कवर लगा दिया है, गैस को हाई कर दिया है और विसिल आने का वेट करेंगे। अब प्रेशर खुद से रिलीज़ हो जाने के बाद में इसको हम खोलेंगे और देख सकते हैं कितनी खिली खिली सी और कितनी अच्छी ये खिचड़ी बनकर तैयार हुई है। एक एक दाना चावल का बिल्कुल अलग अलग है और एकदम परफेक्ट गला हुआ है। दाल भी पूरी तरह से गल चुकी है और चावल भी एकदम तैयार हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार, उसके बाद में इसको डिश आउट करेंगे। आप इस खिचड़ी को ज़रूर बनाएं और ज़रूर ट्राई करें। और अब हम देखते हैं किस तरह से हमें इसे खाना है जो ये और ज़्यादा टेस्टी लगे जब इसको खाया जाए। तो पहले तो आप इसको डिश में या प्लेट में निकाल लीजिए, जैसे भी खाना चाहते हैं। उसके बाद में इसमें आप डालिए फ्राइड अनियन, हमने थोड़ी सी निकाल ली थी। और ये है प्योर घी, आप इसमें बटर का भी यूज़ कर सकते हैं घी की जगह। और उसके बाद अब आप इसको खाइए तो बहुत tasty लगेगी। और अब देखेंगे इस खिचड़ी से रिलेटेड हम tips.
tips हैं आज ही के वीडियो से रिलेटेड, जिसमें सबसे पहला टिप है, जब आप ये चने की दाल की खिचड़ी बनाने जाएं तो इसमें सबसे पहला ध्यान रखें कि इसमें थोड़ी ज़्यादा सी प्याज का यूज़ करें। ये ज़्यादा टेस्टी बनती है क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ें खिचड़ी वगैरह में नहीं पड़ती हैं, तो इसलिए आप इसका यूज़ ज़्यादा करें, थोड़ी सी प्याज का और साथ ही ज़ीरे का, इन दो चीज़ों का यूज़ ज़्यादा करना है। और साथ ही ज़ीरे को भिगो के रखें तो ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा। लहसुन और अदरक के अंदर जैसे हमने भिगो के रखा था। सेकंड टिप है, अगर आप जिन चावलों की खिचड़ी बनाने जा रहे हैं और वो चावल पुराने हैं तो आप उन चावलों को धोकर कम से कम 15 मिनट पहले भिगो के रख दीजिए और उसके बाद में ही उनका यूज़ करिए, यानी कि चावल को पकाइए। थर्ड टिप है, चने की दाल डालकर उसे भून लें। वजह यह है कि दाल और ज़्यादा सोंधी हो जाती है और खिचड़ी और ज़्यादा टेस्टी हो जाती है, तो इस टिप का भी ध्यान रखें। फोर्थ टिप है, इस खिचड़ी में आप चाहें अचार, चटनी, जो भी चीज़ यूज़ करें ना करें वो आपकी मर्ज़ी है। दही वगैरह, रायता को देसी घी या फिर बटर, इन दो चीज़ों के साथ खाएं। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस नहीं हैं तो फिर आप इसका टेस्ट देखिएगा, ये कितनी लाजवाब होती है। तो ये तो tips थे आज ही के वीडियो से रिलेटेड। साथ ही फ्रेंड्स, आपसे हमारी हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी recipes पसंद आती हैं तो लाइक और सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। Thank you and goodbye.